आप सभी का स्वागत है आज के स्पेशल एपिसोड में। आज हम लेकर आए हैं एक कहानी, एक अंधकार से भरी एक डरावनी कहानी जो आपके होश उड़ा देगी। कराची, pakistan के एक शहर में एक ऐसा डरावना वाकया सामने आया है, मोहम्मद रियाज, जो पापोश नगर कब्रिस्तान का एक केयर टेकर है। उस पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि उसने आठ साल में अड़तालीस औरतों के मुर्दों के साथ गलत हरकतें की है। कब्रिस्तान में कुछ ऐसी घटनाओं की आशंका थी, लेकिन हमें उनकी असल प्रकृति का पता नहीं था। हमने कुछ गोरकन से मिलकर एक महीने तक रियाज को नज, रियाज के ऊपर नज़र रखी, लेकिन रियाज गायब हो गया, जैसे वो हवा में घुल गया है। रियाज ने एक मीडिया से बात की जिसमें वो अपने डरावने अनुभव के बारे में बताया। उसने बताया कि एक नए कब्र खुदाई गई थी और वहाँ एक औरत दफनाई गई थी। मैंने वहाँ जाकर, मैंने वहाँ जैसे हमेशा करता हूँ, खोदा, मैं अंदर गया और मैं डर गया। मैंने कहा, मुर्दे की चेहरा और दांत मुझे घटिया लगे। उसकी आंखों में एक अजीब सी रोशनी थी जो मुझे डराने लगी। मैंने जैसे ही निकलना चाहा, भागने लगा। रियाज ने यह भी कहा कि उसने औरत की आंखों में चमक देखकर कसम खाई कि वो ऐसी हरकतें में कभी हिस्सा नहीं लेगा। लेकिन अफसोस, रियाज की बचने की कोशिश किसी को नज़र नहीं आई। जैसे कि वो, जैसे ही वो कब्रिस्तान से बाहर भाग रहा था, लोग उसे चोर या कातिल समझकर उसके पीछे भाग रहे थे। जब पुलिस को पता चला कि रियाज ने क्या किया है, तब तक तब तक वो उसकी जान लेने के लिए तैयार थे। उसे बचाने के लिए उसे नॉर्थ निज़ामाबाद पुलिस स्टेशन ले गए और वहाँ पर और जांच करने का फैसला हुआ। रियाज ने बताया कि वो सरगोधा से है, लेकिन उसने पूरी ज़िंदगी कराची में बिताई है। वो कब्रिस्तान में काम करने आया था, जहाँ उसने उन्हें प्लांट और खो खड्डे पानी देने का काम था, खोदने का, जहाँ उसे पौधों को पानी देने का और गड्ढे खोदने का काम था। मुझे गोरकन के थ्रू ये नौकरी मिली थी। उनका नाम वज़ीर था और उनकी मौत दो साल पहले हुई थी। रियाज ने बताया, वज़ीर ने मुझे ये सब करना सिखाया है। रियाज का जुर्म इतने समय तक छुपा रह गया क्योंकि वो मुर्दों के क्योंकि वो मुर्दों के खोदे हुए गड्ढे ताज़ा होते थे, यानी कि अभी अभी खोदे हुए होते थे। नेक्रोफीलिया यानी मुर्दों के साथ शारीरिक संबंध बनाने की हरकत एक डरावनी कहानी का हिस्सा बन गई है। लेकिन क्या यह हरकत सिर्फ फिल्मों और टीवी शोज़ की दुनिया में ही होती है, या वो हमारे बीच में मौजूद है?
ईड गेन, गैरी राइडवेयर और जेफरी डैमर जैसे सीरियल किलर्स सिर्फ वो लोग नहीं हैं जिन्होंने इस तरह के अपराध की खबर बनाई। एक और इंसिडेंस है जो अक्टूबर 2011 में सामने आया, जब एक कब्रिस्तान से आदमी की हत्या और मुर्दों के साथ हरकत करने का आरोप सामने आया। पुलिस को शिकायत मिली थी कि कुछ लोग अभी अभी दफनाई गई औरत के मुर्दों के साथ शारीरिक संबंध बनाते हैं। निज़ामाबाद पुलिस स्टेशन से एक अधिकारी ने कहा कि पकड़े गए आदमी ने तस्लीम किया है कि वो काम, वो कम से कम आठ महीने में अड़तालीस मृत औरतों के साथ गलत काम कर चुका है। हाल ही में एक वीडियो सामने आई है जिसने मोहम्मद, जिसमें मोहम्मद रियाज अपने गुनाहों के बारे में तफसील से बताता है। उसने ये भी खुलासा किया है कि वो अकेला दोषी नहीं है। जब जांच चली तो उसने कहा, मैंने एक गोरकन के थ्रू ये नौकरी मिली, उनका नाम वज़ीर था और उनकी मौत दो साल पहले हुई थी। दुनिया हैरान है और शौक में है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जैसे हमज़ा खान, जो इस घिनौनी हरकत को सही बताने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। वो कहते हैं कि मर्दों की फितरत ऐसी है और जब औरतें उनको कमज़ोर करती है तो वो उनका तो वो उनके साथ गलत काम कर देते हैं। ये बात बिल्कुल भी सम्मानजनक नहीं है कि कोई किसी कोई भी तरह की बलात्कार, नेक्रोफिलिया हमला या कोई भी घिनौनी जुर्म को सही बताया जाए। हमारे समाज में आगे बढ़ने की ज़रूरत है, हमें मिलकर आगे बढ़ना चाहिए जहां सम्मान, हमदर्दी और समानता रहे, जिसमें किसी भी भयानक जुर्म का कोई जगह ना हो। क्या हम सच में समाज के कितने पीछे हैं? क्या सच में कोई समझदार इंसान औरों की वजह से बलात्कार, नेक्रोफीलिया, हमले और दूसरे डरावने जुर्म को सही बताने को तैयार है?